तो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल AKC TECHNICAL CLASSES में। फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग जानते हैं, हमने आपको सिविल और मैकेनिकल का पूरा syllabus बता दिया है। आज आपको बताएंगे Electrical Engineering के जो भी Diploma के स्टूडेंट हैं उनका पूरा third semester का syllabus. तो पूरा syllabus देखने के लिए बने रहेगा हमारे साथ लास्ट तक। पूरी जानकारी आज आपको इस वीडियो के माध्यम से दी जाएगी। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से हमारी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ में बेल आइकन भी जरूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि हम जो भी वीडियो प्रोवाइड कराएं वो सबसे पहले आप तक पहुंचें। तो आइए देखते हैं Electrical Engineering के स्टूडेंट third semester में कौन-कौन सा सब्जेक्ट पढ़ेंगे और उसमें चैप्टर में क्या-क्या पढ़ना है, सब कुछ आज आपको बताया जाएगा। तो देखिए यहाँ पर आपका third semester यहाँ लिखा गया है। इसमें पढ़ना है सबसे पहले आप लोगों को अप्लाइड मैथमेटिक्स थर्ड, इसमें क्या क्या पढ़ना है आपको अभी बताएंगे आके। और है सेकंड आपका electric instrumentation and measurement, third है आपका electrical and electronics engineering material, fourth है डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स, फिफ्थ है इलेक्ट्रिकल मशीन और सिक्स्थ है इन्वायरमेंटल स्टडीज़। तो देखिए ये सब आपके टोटल सब्जेक्ट हैं, आपका एग्जाम लिया जाएगा इस सब का, ठीक ना। तो सबसे पहले देखते हैं अप्लाइड मैथमेटिक्स थर्ड का पूरा syllabus क्या है, हमें इसमें क्या-क्या पढ़ना है। तो यहाँ पर देखिए आप लोग अप्लाइड मैथमेटिक्स थर्ड, इसमें आपको क्या-क्या पढ़ना है आइए देखते हैं। तो सबसे पहले आपको पढ़ना है मैट्रिक्स, जिसे आप लोग बोल लेते हैं आप तो इसमें आपको पूरा syllabus आपका दिया गया है। इसमें आपके थियोरेटिकल पार्ट ज़्यादा आते हैं, तो आप लोग पूरा syllabus देख लीजिए और डाउनलोड भी कर लीजिएगा। हमने एक वीडियो बनाया है, आप लोग Diploma ऑल सेमेस्टर नामक सब प्लेलिस्ट में जाकर सर्च कर सकते हैं, आप लोग अपना कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। आप लोग हमारे WhatsApp Group में भी जुड़ सकते हैं, इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पर भी आप लोग हमसे जानकारी ले सकते हैं। उसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। तो देखिए आपका syllabus है, जब आप लोग बुक लेंगे तो उसमें मिला लीजिएगा अपना, हमें क्या-क्या पढ़ना है। देख लीजिए आपका पूरा ये मैट्रिक्स syllabus है, ठीक। और इसमें बात करें आइगन पेयर्स है, कैली हैमिल्टन थ्योरम है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इससे आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सेकंड चैप्टर की बात करें तो डिफरेंशियल कैलकुलस है, इसका भी पूरा syllabus आपके सामने है। देखिए अपना पूरा syllabus बुक में मिलान कीजिए, सब कुछ आपको हम पढ़ाएंगे। आप लोग अगर हमारा साथ देंगे तो हम भी आपका पूरी तरह मदद करेंगे। उसके बाद थर्ड चैप्टर की बात करें तो डिफरेंशियल इक्वेशन है, अवकल समीकरण जिसे आप लोग बोल लेते हैं, तो पूरा सब इसमें फर्स्ट ऑर्डर सब कुछ दिया गया है, सब आपको पढ़ाया जाएगा। आगे बात करें फोर्थ चैप्टर की तो इंटीग्रल कैलकुलस सेकेंड है, इसमें आपको क्या क्या पढ़ना है, बीटा गामा फंक्शन भी इसमें पढ़ना है, तो आप लोगों को ये भी पढ़ाया जाएगा। फिफ्थ चैप्टर की बात करें तो है वो प्रोबेबिलिटी एंड स्टैटिक्स, तो ये भी आपको हम पढ़ाएंगे। जल्दी आप लोगों का syllabus स्टार्ट कर दिया जाएगा। तो पूरा syllabus आपका देखिए आपके सामने दिया गया है, तो आप लोग पूरा बुक में ज़रूर मिला लीजिएगा। आप लोग डाउनलोड भी कर सकते हैं, हमने वह भी वीडियो बनाया था किस प्रकार आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं।
आगे बात करें सेकेंड बुक की, जो कि है इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंटेशन एंड मेजरमेंट। जो भी इलेक्ट्रिकल पार्ट होते हैं, किस प्रकार मेजर किया जाता है, वो सब आपको इस बुक में मिलेगा। पहले तो इंट्रोडक्शन पढ़ेंगे, जो भी मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट होते हैं, तो जो भी मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट हैं इंस्ट्रूमेंट्स हैं वो सब आपको इसमें पढ़ाया जाएगा। सेकेंड चैप्टर बात करें तो एमीटर एंड वोल्ट मीटर पढ़ना है आपको, moving coil and moving iron type जो होते हैं तो इसका कॉन्सेप्ट पढ़ना है, कंस्ट्रक्शन पढ़ना है, मेरिट्स एंड डिमेरिट्स पढ़ना है। थर्ड चैप्टर की बात करें तो वाट मीटर्स है, जिसमें डायनामोमीटर टाइप के रहते हैं, इसका कंस्ट्रक्शन पढ़ना है, पूरा वर्किंग प्रिंसिपल भी आपको इस चैप्टर में पढ़ना रहेगा। ओके, तो आप लोग तैयारी कीजिएगा। सेकेंड सेमेस्टर तो आपका समाप्ति हो चुका, बिना एग्जाम दिए आप लोग प्रमोट भी हो जाएंगे। और तो आगे बढ़ते हैं, इसमें फोर्थ चैप्टर जो कि है एनर्जी मीटर, तो इसमें भी पूरा सबसे पहले जो भी चैप्टर स्टार्ट किया जाएगा, जो भी मीटर इसमें स्टार्ट होगा, सबसे पहले उसका कंस्ट्रक्शन, टाइप्स, यूसेज सब पहले पढ़ना पड़ेगा आपको, चित्र सहित आपको पढ़ना रहेगा। फिफ्थ चैप्टर की बात करें तो मिसलेनियस मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट है, इसमें भी आपको पढ़ाया जाएगा। ठीक, और सिक्स चैप्टर की बात करें तो इलेक्ट्रॉनिक इंस्ट्रूमेंट्स क्या क्या होते हैं, इसमें कैथोड रे, ब्लॉक डायग्राम इसका पूरा पढ़ाया जाएगा, डिजिटल मल्टीमीटर पढ़ना जाएगा, इसमें केवल आपको ओनली ब्लॉक डायग्राम ही बनाना है और इसका एप्लीकेशन क्या क्या होता है। सेवन की बात करें तो एल सी आर मीटर्स है, इसमें एल सी आर मीटर के बारे में पूरा पढ़ना है और इसका केवल एप्लीकेशन भी पढ़ना रहेगा आपको। एट की बात करें तो पावर मेजरमेंट्स और थ्री फेज सर्किट पढ़ना है, बाई किसके द्वारा, बाई टू वाट मीटर द्वारा। और आगे बात करें तो आपका ट्रांसड्यूसर्स पढ़ना है, इसका इंट्रोडक्शन पढ़ना है। तो यही सब हम आपको बता रहे हैं जो आपको पहले पढ़ना रहता है। क्या पढ़ना रहता है, इंट्रोडक्शन पढ़ना रहता है, टाइप्स पढ़ना रहता है, एप्लीकेशन पढ़ना रहता है। तो टेंथ चैप्टर पे आते हैं तो मेजर ऑफ टेम्परेचर, टेम्परेचर का किस प्रकार से हम मापन करेंगे, थर्मोकपल द्वारा, resistance temperature, thermal imager, camera, concept only इसका पढ़ना रहेगा आपको। इलेवन की बात करें तो स्मार्ट मीटरिंग सिस्टम जो होता है, ए एम आई और ए एम आर और एम आर आई, तो यही सब आपके इस बुक में पढ़ने हैं। तो आप लोग समझ गए होंगे, जैसा कि बुक का नाम ही इंस्ट्रूमेंटल था तो इंस्ट्रूमेंट के बारे में आप लोग पढ़ेंगे भी। आप लोग इसे लोड ज़रूर कर लीजिएगा, डाउनलोड ज़रूर कर लीजिएगा। हमने आपको एक वीडियो के माध्यम से बताया है आप लोग कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। तीसरे बुक की बात करें तो electrical and electronics engineering materials, तो देखिए इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स में कौन-कौन से इंजीनियरिंग मटेरियल यूज होते हैं वो सब आपको इसमें पढ़ाया जाएगा। तो सबसे पहले उसका क्लासिफिकेशन रहेगा, तो क्लासिफिकेशन का पूरा syllabus देखिए, अपने बुक में मिलान जरूर कीजिएगा।
syllabus से पढ़ेंगे तो अच्छा नंबर भी आएगा, आपको आसानी भी होगी। सेकेंड चैप्टर की बात करें तो कंडक्टिंग मटेरियल्स पढ़ना है, रेजिस्टेंस, उसका फैक्टर, फिर क्लासिफिकेशन, फिर इसमें कॉपर होता है, इसका प्रॉपर्टी जनरल पढ़ना है। तो देख लीजिए, हम ज़्यादा कुछ नहीं कहेंगे, आपके सामने syllabus है, आप लोग डाउनलोड कीजिए या स्क्रीनशॉट लेकर भी रख सकते हैं कि कौन से चैप्टर में हमें क्या-क्या पढ़ना है। तो उसमें और भी हैं, जैसे मेटल, एल्युमिनियम हो गया, उसमें और स्टील भी आ जाएगा इसका, तो सब यही सब आपके हैं। ठीक, पूरा आपका syllabus हो गया सेकेंड चैप्टर का। थर्ड चैप्टर की बात करें तो रिव्यू ऑफ सेमीकंडक्टिंग मटेरियल का है। तो सेमीकंडक्टर्स क्या होते हैं, उसके प्रॉपर्टीज क्या हैं, डायोड क्या है, ट्रांजिस्टर, इंडक्टर्स क्या होते हैं, सब आपको इस चैप्टर में मिलेगा। आगे बात करें फोर्थ चैप्टर की तो इंसुलेटिंग मटेरियल्स क्या क्या हैं, केवल उसके जनरल प्रॉपर्टी को पढ़ना है, जैसे इलेक्ट्रिकल प्रॉपर्टीज हो गया, physical property, thermal property, chemical property, mechanical property. तो पांच प्रॉपर्टी है, इसका केवल थोड़ा थोड़ा आपको पढ़ना रहेगा, आपके पूरे नंबर मिलेंगे। फिफ्थ चैप्टर की बात करें तो इंसुलेटिंग मटेरियल्स और उसकी एप्लीकेशन पढ़ना है, जैसे प्लास्टिक मटेरियल्स हो जाएगा, इसमें आपके माइका, सिल्क, कॉटन, जूट, पेड्राई, रबर, मिनरल, ये सब आएंगे इसके अंतर्गत। और इसमें आपका गैसिनियस मटेरियल भी आएगा, इसमें एयर, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन ये सब रहते हैं। सिक्स चैप्टर की बात करें तो मैग्नेटिक मटेरियल्स है, इसका सबसे पहले आपको इंट्रोडक्शन पढ़ना है, जिसमें फेरोमैग्नेटिक मटेरियल्स आएंगे, परमेबिलिटी आएगी, इसका कर्व रूप आएगा। और इसमें सेकंड है सॉफ्ट मैग्नेटिक मटेरियल्स, एलॉय आएगा, निकल आयरन एलॉय आएंगे। तो आपके देखिए सिक्स चैप्टर के syllabus ये हैं, आप लोग इसकी शॉर्ट रख सकते हैं। इसी प्रकार से और आगे चलें तो इसमें हार्ड मैग्नेटिक मटेरियल्स है। फिर सेवन चैप्टर की बात करें कुछ स्पेशल मटेरियल हैं, जैसे थर्मोकपल है, बाई मेटल्स है, सोल्डरिंग है, ये सब आ जाएंगे, उसकी एप्लीकेशन भी पढ़ना है आपको। एट चैप्टर की बात करें तो मटेरियल्स फॉर इलेक्ट्रिकल मशीन के लिए जो भी आवश्यकता रहता है वो आपके बुक में दिया रहेगा। मोटर, जनरेटर, ट्रांसफार्मर जो भी हैं आपको पढ़ाया जाएगा। ओके, तो आप लोग तैयारी कीजिएगा। नेक्स्ट बुक हम देखते हैं, जो नेक्स्ट बुक है वो है डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स। इसमें बहुत से लोगों का अच्छा नंबर नहीं आया था, तो आप लोग तैयारी कीजिएगा, अच्छा नंबर ज़रूर ला पाएंगे आप लोग। फर्स्ट है इसमें नंबर सिस्टम, जिसमें डेसिमल, बाइनरी, ऑक्टल, हेक्साडेसिमल ये सब नंबर पढ़ाए जाएंगे आपको। बाइनरी के बारे में बताया जाएगा और फर्स्ट और सेकंड कॉम्प्लीमेंट मेथड बताया जाएगा आपको। जोड़ने के लिए अनेक प्रकार के गेट्स होते हैं, आप लोग इंटर में कुछ गेट पढ़े होंगे। एंड गेट होता है, NAND gate, OR gate, X OR gate, ये सब पढ़ाया जाएगा। थर्ड में आपका आएगा बूलियन अलजेब्रा, इसमें आपका डी मॉर्गन्स और के मैप थियरम पढ़ने को मिलेगा। उसके बाद फोर्थ में आएगा कॉम्बिनेशनल सर्किट्स आएगा, जिसमें half adder, full adder, encoder, decoder, multiplexer, demultiplexer, मतलब जिसका आएगा उसका अपोजिट पढ़ना पड़ेगा। फिफ्थ की बात करें तो फ्लिप फ्लॉप्स है, J K flip, R S, D type, T type और पूरे फ्लिप फ्लॉप्स के एप्लीकेशन।
और सिक्स चैप्टर की बात करें तो शिफ्ट रजिस्टर एंड काउंटर्स के इंट्रोडक्शन केवल पढ़ना है। सेवन में ए डी और डी ए कन्वर्टर्स पढ़ना है आपको, इसमें आपके दो टॉपिक पढ़ने रहेंगे। एट चैप्टर की बात करें तो सेमीकंडक्टर मेमोरीज के बारे में पढ़ना पड़ेगा आपको, types of semiconductors, RAM, ROM, PROM, E PROM, E double E PROM, ये सब आपको पढ़ना रहेगा। तो एक बुक भी आपकी समाप्त। आगे की बुक को देखते हैं जो है आपका इलेक्ट्रिकल मशीन फर्स्ट। बहुत से लोगों को यह समझ में नहीं आता है, तो पहले syllabus जानते हैं। तो सबसे पहले इंट्रोडक्शन पढ़ना इलेक्ट्रिकल मशीन के बारे में, तो आपके सामने पूरा syllabus दिया गया है, ठीक। सेकंड चैप्टर पूरा आपको डीसी मशीन पढ़ना पड़ेगा, बहुत ही लंबा चैप्टर यह होगा, तो आप लोग डरिएगा मत, सब बता देंगे आपको बहुत ही शॉर्ट शॉर्ट लैंग्वेज में। थोड़ा समय लग सकता है आपका क्लास स्टार्ट करने में। और थर्ड चैप्टर की बात करें तो सिंगल फेज ट्रांसफार्मर्स जो भी हैं उसके बारे में आपको पूरा पढ़ना पड़ेगा। देख लीजिएगा अपने बुक में सारा syllabus मिलान कर लीजिएगा, आप लोग स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। और अगर हम फोर्थ चैप्टर की बात करें तो थ्री फेज ट्रांसफार्मर है ये, इसमें भी आपका पूरा syllabus दिया हुआ है, आप लोग स्क्रीनशॉट इसका भी रख सकते हैं। तो ये बुक भी समाप्त हो जाती है, लेकिन इस बुक में बहुत ही लंबे लंबे चैप्टर्स हैं, तो आप लोग घबराइएगा मत, धीरे धीरे अपनी तैयारी कीजिएगा। थोड़ा और आगे चलते हैं, जो नेक्स्ट बुक आने वाली है हमारी वो है आपकी इन्वायरमेंटल स्टडीज़। तो इसका बहुत ही अच्छे प्रकार से आपका हम अध्ययन कराएंगे, बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में आपको यह पढ़ने को मिलेगा। तो इंट्रोडक्शन के पढ़ना है आपको, पहले इकोलॉजी इकोसिस्टम क्या होता है, फिर एयर पॉल्यूशन पढ़ना रहेगा, टोटल इसका यूज क्या होता है, फिर वाटर पॉल्यूशन पढ़ना रहेगा, फिर सॉइल पॉल्यूशन पढ़ना रहेगा, इसके सोर्सेज क्या रहते हैं, टाइप्स कितने होते हैं, फिर नॉइज़ पॉल्यूशन सोर्सेज क्या होते हैं, टाइप्स क्या होते हैं, यूज कहाँ पे है, कहाँ पर इसका मतलब अलग अलग प्रयोग है। इन्वायरमेंटल लेजिस्लेशन के बारे में पढ़ना है, जिसमें आपके अनेक अधिनियम थे, जो नियम थे वो सब पढ़ना रहेगा। सेवन चैप्टर की बात करें तो impact of energy usage on environmental, इसमें ग्रीन हाउस इफेक्ट पढ़ेंगे आप लोग, अनेक प्रकार के इफेक्ट इस चैप्टर में पढ़ने को आपको मिलेंगे। तो गाइस आप लोग टेंशन मत लीजिएगा, जो कवर हो पाएगा हम अवश्य कवर करेंगे। आप लोग अगर हमारा साथ देंगे तो आपका भी हम पूरी तरह सहयोग करेंगे। तो गाइस आज की वीडियो को करते हैं यहीं पर समाप्त। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा, अपने फ्रेंड्स में शेयर कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा।